हे गाइस, देखो कभी-कभी कुछ ऐसी खबर आ जाती है जिसके कारण Market में गिरावट देखने को मिल जाता है। और भाई कोई छोटी मोटी खबर आती है तो ठीक है, लेकिन अमेरिका की तरफ से खबर आता है भाई, और वो भी तो समझो कि बहुत बड़ी चीज़ होती है। अमेरिका को छींक होती है तो भाई पूरे वर्ल्ड को बुखार हो जाता है स्टॉक Market में। अभी जैसे मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर पूरे वर्ल्ड में अगर आप देखना चाहते हो एक टाइ-, एक टाइप का एक्सपोजर होता है, तो भाई ये मान लेते हैं कि पूरा वर्ल्ड है, लेकिन फिर देख लीजिए यूनाइटेड स्टेट कहाँ है भाई। मतलब पूरी दुनिया में अगर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा मतलब बोला जाता है कि पचास percent, forty to fifty percent मतलब, आ, Market को डोमिनेट करता है अमेरिका। इसीलिए बोला जाता है कि अमेरिका को अगर छींक आई तो समझो कि सबको बुखार लग जाता है। क्यों लग जाता है यहाँ पर देख लो, देख लो किस तरीके से मतलब ज़्यादा से ज़्यादा मतलब Market को डोमिनेट करने वाला यही है इंडिया, देख लीजिए। और आजकल के डेट में तो भाई यूनाइटेड स्टेट को चक्कर, अ, टक्कर दे रहा है चाइना, चाइना, उसके बाद चाइना, जापान, यहाँ पर देख लीजिए। तो ये वो चीज़ होती है, इसलिए अमेरिका से जो भी खबर आती है तो हमें उन पर ध्यान देना चाहिए। और आने वाले दिनों में धीरे धीरे चाइना जो है, अ, सेकेंड लार्जेस्ट Market बनता जा रहा है अमेरिका के बाद चाइना। तो ये वो चीज़ है जिससे आप पता लगा सकते हो कि भाई स्टॉक Market में किसका कितना ज़्यादा एक्सपोजर है और कौन कितना ज़्यादा जो है मतलब मजबूत है वहाँ पर। अगर मान लेते हैं कि एक तरीके से मान लेते हैं कि यहाँ पर ये छोटी सी छोटी सी चीज़ है, ये कोई कंट्री है, कोई देश है, अब मान लेते हैं यहाँ पर कुछ हुआ, यहाँ पर स्टॉक Market मान लेते हैं एटी परसेंट गिरावट हो गया, तो पता है क्या होगा? कुछ नहीं होगा, किसी को कुछ पता ही नहीं चला क्या हुआ क्या नहीं हुआ करके एक्चुअल में। लेकिन अगर अमेरिका में मान लेते हैं केवल एक या दो परसेंट का गिरावट हो जाता है ना, तो पूरे वर्ल्ड के जो Market होते हैं ना वो रेड कलर में खुलते हैं, लाल कलर में खुलते हैं, ऐसा होता है, समझ रहे हो ना। और अगर अमेरिका में अगर भारी गिरावट देखने को मिल गई तब तो समझो कि पूरा वर्ल्ड में मतलब आप कुछ ना कुछ तो आपको असर देखने को मिलेगा ही मिलेगा। या मान लेते हैं इतने सारे Market में गिरावट हुए तो कुछ नहीं होगा, तो ये वो चीज़ होती है, एक तरीके से लीडर बोलते हैं ना, उस तरीके से काम करता है वो। कल से अगर आप देखोगे तो एक ही क-, एक ही ऐसी खबर, खबर है जो मतलब पूरी तरीके से फ्लैश हो रहा है। यहाँ पर देख लीजिए, ये वेबसाइट यहाँ पर ही ख़त्म हो जाता है और कुछ है ही नहीं। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ से स्टार्ट ही होता है और यहाँ पर ख़त्म भी हो गया। अगर आप कुछ भी सर्च करते हो तो बहुत सारे डेटा आते हैं, सबका अपना अपना ओपिनियन होता है, लेकिन नहीं भाई, यहाँ पर केवल एक ही डेटा आ रहा है। यहाँ देख सकते हो US stock drop after wholesale inflation data. जो भाई यहाँ पर इन्फ्लेशन का जो डेटा है ना, इन्फ्लेशन का जो डेटा है ना, ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। अगर महंगाई बढ़ रही है तो समझो कि Market ऊपर नहीं जाने वाला। और, अ, मतलब इन्फ्लेशन क्या होता है ना कि ये पूरे देखा जाता है कि भाई इन्फ्लेशन अगर बढ़ता जा रहा है तो भाई इकोनॉमी को ग्रो नहीं करने देता है इन्फ्लेशन। अगर ग्रो भी हो रहा है धीरे धीरे तो क्या होता है कि भाई कॉन्ट्रैक्शन रेट में ग्रो होता है। मतलब क्या होता है ना कि सिकुड़ता है ये धीरे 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 करके सिकुड़ रहा है, लेकिन भाई इसको क्या करना है और अच्छी तरीके से मतलब इसको जो है एक्सपेंड करना है, लेकिन वो नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर इन्फ्लेशन का डेटा आया, जो भी यहाँ पर एक्सपेक्टेशन बोला गया था, यहाँ पर एक तरीके से एक्सपेक्टेशन होता है, तो यहाँ पर बताया गया कि जो डेटा आया ना, wholesale price inflation rose more than आपको बताया जा रहा है एक्सपेक्टेड। तो एक उम्मीद किया जाता है फेडरल रिजर्व की तरफ से कि भाई देखो यहाँ मतलब मेरे हिसाब से यहाँ से तो कम आएगा, लेकिन अगर यहाँ से ऊपर आ जाता है ना तो समझो कि भाई ये मतलब अब कुछ ना कुछ तो नेगेटिव देखने को मिलेगा, क्योंकि भाई जो चीज़, और यहाँ पर ऐसा क्यों हो रहा है फेडरल रिजर्व के लिए बहुत बड़ा झटका क्यों है? फेडरल रिजर्व है कौन, मतलब समझो यहाँ पर रिजर्व ये है कौन, जैसे इंडिया का आरबीआई, समझो कि अमेरिका का आरबीआई है, बस सिंपल वे में आप समझा रहा हूँ, लेकिन अमेरिका का आरबीआई नहीं है वो, एग्जांपल देके समझा रहा हूँ ताकि आप जल्दी समझ जाओगे। उसको वहाँ पर फेडरल रिजर्व बोलते हैं। तो भाई फेडरल रिजर्व अगर आप देखो तो पिछले एक सालों से इंटरेस्ट रेट बढ़ाता जा रहा, बढ़ाता जा रहा, और वो भी 75 बेसिस पॉइंट के हिसाब से। कभी कभी तो 100 बेसिस पॉइंट भी बोल रहा है कि भाई हम बढ़ा देंगे। 100 बेसिस पॉइंट मतलब आज तक ऐसा नहीं हुआ, अगर ऐसा हुआ तो समझो कि बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी। और 75 75 बेसिस पॉइंट करके कंटिन्यू दो बार इन्होंने बढ़ा दिया, पिछले एक सालों से ये लोग बढ़ाते जा रहे हैं। 25 बेसिस पॉइंट से इन्होंने स्टार्ट किया, सोचिए, और इतना ज़्यादा मतलब कि इंटरेस्ट रेट बढ़ाने के बावजूद भी इन्फ्लेशन कंट्रोल नहीं हो रहा है। तो पहली चीज़ कि भाई जितना मेहनत था पानी फिर गया। दूसरा कि अब जो है फेड और ज़्यादा से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की कोशिश करेगा ताकि लोग कम से कम जो है लोन लेना स्टार्ट करें। बताया जा रहा है कि जनवरी से जो दिसंबर है ना, यहाँ पर 0.7 परसेंट तक ये चीज़ें बढ़ते हुए नज़र आया है, और यही खबर मतलब जो है मतलब चर्चे में बनी हुई है। अब मुझे पता है कि बहुत सारे लोग इस चीज़ को सीरियस नहीं ले रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं, और कल के रेट में जब सरकार मान लेते हैं पेट्रोल का दाम अगर एक रुपये दो रुपये बना दे, बढ़ा देते हैं तो फिर लोग बोलते हैं यार सरकार ने महंगाई बढ़ा दिया। तो चीज़ों को समझोगे तो कभी नुकसान नहीं होगा, लेकिन नहीं समझोगे, आँख बंद करके चलोगे तो मैं आपको बोलूँगा देखो पहला ज़माना अच्छा था जहाँ पर हम आँख बंद करके भरोसा कर सकते थे लोगों पे। आज के रेट में तो भगवान को ये बोलना चाहिए कि भगवान आपने आँख दी है, ठीक है, देख सकते हैं, लेकिन भाई आजकल के खुले आंखों में भी लोग धोखा दे देते हैं, है कि नहीं है? तो लोगों को और ज़्यादा मतलब यहाँ पर क्या चाहिए, ट्रांसपेरेंसी चाहिए। सोचो तो यही वो चीज़ होती है। सब लोग यहाँ पर इसी की वजह से टेंशन में हैं कि भाई अगर रेट हाई किया गया तो और बाज़ार में गिरावट देखने को मिल जाएगा। और मतलब सारे चैनल वाले जो बड़े बड़े जो फाइनेंस चैनल वाले हैं, ये सभी लोग यही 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 चीज़ को जो है मतलब आपको बता रहे हैं, एक घंटे पहले, दो घंटे पहले, मतलब सभी लोग यही चीज़ आपको बताते जा रहे हैं। अगर फिर से दोबारा दोबारा अमेरिका ने इंटरेस्ट रेट बढ़ाया और इंडिया में भी आरबीआई ने बढ़ाया तो समझो कि लोन लेने वाले की तो गई, आ, उनको तो और ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाला है। उनके साथ साथ समझो कि फाइनेंस सेक्टर में भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, जैसे कि बजाज फाइनेंस नहीं चल रहा, फिनसर्व नहीं चल रहा, एसबीआई कार्ड नहीं चल रहा, तो ये बहुत सारे हैं, उनको और ज़्यादा मतलब प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। वो भी अपना जो है इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं। पहले मान लेते हैं, एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ कि आठ परसेंट आपको लोन देना, जो भी आपने लोन लिया उस पर आठ परसेंट आपको देना पड़ता था इंटरेस्ट रेट। अब क्या है कि बारह परसेंट देना पड़ेगा। अब बताओ कितना नुकसान हो जाएगा लोगों को, है कि नहीं है? ये बार बार बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पर चारों तरफ से। यहाँ मतलब मामला को मतलब इन्फ्लेशन को कंट्रोल में लाने के लिए बार बार इंटरेस्ट रेट बढ़ाते जा रहे हैं। बताया जा रहा है कि फोर परसेंट पॉइंट तक ये मतलब जो आने वाले दिनों में धीरे धीरे जो है पूरी तरीके से बढ़ा देंगे। भाई seventeen time in two years बताया जा रहा है, दो साल।
तो ये वो बहुत बड़ा ये Market कंसर्न है। एक चीज़ आप याद रखिएगा, ये जो बढ़ाया जा रहा है ना, इंटरेस्ट रेट जो बढ़ाया जा रहा है ना, फेड की तरफ से ये खबर भी आ जाएगी कि अब जो है इंटरेस्ट रेट को कट करने का टाइम आ चुका है। इकोनॉमिक में मतलब Market में मतलब इकोनॉमिक में और ज़्यादा पैसा फ्लो करने का टाइम आ चुका है, तो वो रेट कम कर देंगे ताकि लोग जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा लोन ले पाए, समझ रहे हो ना, विदाउट टेंशन। तो Market फिर देखिएगा कितना तेज़ भागेगा। तो ये वो कंसर्न होता है जिसकी वजह से आ, होता क्या है कि इसकी वजह से कंपनियों का मार्जिन कम हो जाता है, और मार्जिन कम हो जाता है तो भाई बहुत प्रॉब्लम देखने को मिलता है, इनका डायरेक्ट प्रॉफिट पे इंपैक्ट करता है, जिसकी वजह से शेयर का प्राइस और गिरना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पर जैसे एग्जांपल दिखाता हूँ मैं आपको, टीसीएस है। लोग सोचते हैं कि भाई शेयर का प्राइस तो ऊपर जाता ही नहीं है, कंपनी फालतू है, ये वो, ऐसा कुछ नहीं है। हमें समझना है कि भाई क्यों नहीं जा रहा, रीज़न आपको पता होना चाहिए। देखो अगर आपके पास कोई तकलीफ है, कोई प्रॉब्लम है और आप डॉक्टर के पास जाकर नहीं बताओगे तो फिर कैसे होगा, किस चीज़ का इलाज होगा? भाई सब कुछ बताना तो पड़ता है ना कि हम मेरे पैर में दर्द है, हाथ में दर्द है, या कुछ तो बताना पड़ेगा ना आपको। आप स्टेशन मास्टर के पास जाते हो, रेलवे स्टेशन जाते हो और आप वहाँ पर बोलते हो कि भाई मुझे टिकट दे दो, तो टिकट वाला तो पूछेगा भाई कहाँ जाना है, मैं तो देने के लिए तैयार हूँ, कहाँ जाना है करके। उसी तरीके से बिना मतलब रीज़न का आपको कोई कुछ देगा नहीं, भले ही आपके पास कितना भी पैसा हो, समझ लो ना। आप एप्पल का फ़ोन मान लेते कि एप्पल की दुकान में चले जाओगे पाँच लाख रुपए लेके और बोलोगे कि भाई देखो मुझे मोबाइल चाहिए करके, तो मोबाइल देगा। अगर आप बोलोगे कि भाई मुझे चाहिए करके, तो पूछेगा ना कि भाई एप्पल के बहुत सारे प्रोडक्ट हैं, आप बताइए महाराज आपको क्या चाहिए करके, तो आपको दे देगा। तो ये चीज़ें होती है, रीज़न समझो। यहाँ पर टीसीएस नहीं जा रहा ऊपर, ठीक है, लेकिन क्यों नहीं जा रहा अभी देखिए मैं आपको बताता हूँ। ये क्वार्टरली रिजल्ट, अब क्वार्टरली रिजल्ट में अगर आप देखोगे तो पहले कंपनी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन ये 29% तक कर लेती थी, लेकिन इन्फ्लेशन बढ़ने के वजह से, महंगाई बढ़ने की वजह से 27, 25% तक आ चुका था, आ चुका था। अभी देखिएगा तो पिछले तीन छः महीने में मतलब जो है शेयर का प्राइस पाँच सौ रुपये ऊपर गया है, टीसीएस का प्राइस पाँच सौ पचास रुपये ऊपर गया है। क्यों गया है? क्योंकि भाई देखो ये मार्जिन इसका बढ़ा है, अभी रिसेंट में बढ़ा है, इसका मार्जिन बढ़ा है ना, तो ये चीज़ होता है, ये मार्जिन होता है। अभी दूसरा भी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर, ये दूसरा कौन सा है भाई, बजाज फाइनेंस का देख लेते हैं। फाइनेंस वाले को भी दिक्कत होता है भाई फाइनेंस सेक्टर को, तो ये यहाँ पर देखोगे तो ये भी देखो कितना अच्छा ये लोग मार्जिन कर लेते थे, लेकिन यहाँ पर देखोगे तो बीच बीच में अगर इनका मार्जिन बढ़ता है तो शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा, नहीं तो मार्जिन कांस्टेंट रहता है या तो उससे घटता है तो फिर इनको प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। ये देखो तो ये क्या है कि भाई ये twenty seven percent, twenty nine percent, thirty one percent, thirty four percent इनका मार्जिन इस तरीके से जा रहा था बजाज फाइनेंस का। अब इनका मार्जिन इस तरीके से जा रहा था। अब हुआ क्या कि भाई घट गया, सडन 29% आ गया, 24% आ गया, तो भाई गिरेगा ही ना, कैसे शेयर का प्राइस ऊपर जाएगा। तो ये सारी प्रॉब्लम होती है। किसी भी कंपनी में आप चाहो तो आप देख सकते हो इसी तरीके से प्रॉब्लम होता है। बजाज फिनसर्व में भी यही प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, दीपक नाइट्रेट में भी सेम यही प्रॉब्लम देखने को मिला हर जगह। तो ये होता है इन्फ्लेशन की वजह से प्रॉब्लम।
ये देखो दीपक नाइट्रेट कहाँ twenty seven, twenty eight percent, thirty percent तक ये पैसा कमा लेती थी, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था, लेकिन इसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखो घट के कितना आ चुका है भाई, सोलह परसेंट। कहाँ से पैसा कमाएगी बताओ? अगर ये सौ रुपये रेवेन्यू कर रही थी तो इसमें से मान लेते हैं कि तीस रुपये पैसा कमा लेती थी, लेकिन सौ रुपये रेवेन्यू करने के बावजूद सोलह परसेंट मतलब समझो कि भाई केवल सोलह रुपये ही कमा रही है, आधा फिफ्टी परसेंट इनका प्रॉफिट कम हो गया ना, समझ रहे हो? तो ये प्रॉब्लम होता है इन्फ्लेशन बढ़ने की वजह से, आपको नहीं पता चलता है, लेकिन वर्ल्ड में मतलब जब डेटा आता है ना तो प्रॉब्लम होता है, इस वजह से स्टॉक मार्केट में गिरावट देखने को मिलता है। हालांकि आरती इंडस्ट्री, बहुत सारे यूपीएल, मतलब जितनी भी कंपनी है सब में यही हुआ है, उनका मार्जिन घट चुका है। सेल्स है, सेल्स भी थोड़ा घटा है, लेकिन सेल्स कर पा रहे हैं वो लोग, लेकिन प्रॉफिट नहीं बना पा रहे हैं। तो अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ता है तो फिर इस टाइप का प्रॉब्लम देखने को और भविष्य में मिल सकता है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नहीं हो तो अपने डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में होगा, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री रहेगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में।